पंच तत्वों में से तीसरा और सबसे महत्वपूर्ण व प्रभावकारी तत्व है अग्नि तत्व, जो सभी प्राणियों और जीवों का मूल है। अग्नि तत्व का मूल स्रोत माना गया है सूर्य को। यही कारण है कि प्राचीन काल से सूर्य को देवता मानकर या देव की उपाधि देकर पूजा अर्चना आराधना की जाती रही है। देव या देवता शब्द का जो अर्थ होता है वह होता है देने वाला। जो कुछ देने वाला हो, बांटने वाला हो, उसे कहा जाता है देव या देवता। और सूर्य ने ही सभी जीव जंतुओं को, प्राणियों को जीवन दान दिया है। यही कारण है कि सूर्य को सभी पंच तत्वों का मूल माना गया है, इसलिए इसे हम देवता कहते हैं। यह केवल एक अग्नि का गोला ही नहीं, परंतु एक बहुत ही रहस्यमयी तत्व है। यहाँ पर हम चिकित्सा की दृष्टि से अग्नि तत्व या सूर्य तत्व की चिकित्सा करेंगे। प्राकृतिक चिकित्सा पद्धति में अग्नि तत्व को कई नामों से परिभाषित किया गया है, जिस प्रकार से अग्नि तत्व चिकित्सा, सूर्य चिकित्सा, प्रकाश चिकित्सा। अब प्राकृतिक चिकित्सा पद्धति में अग्नि तत्व को कई प्रकार से भी परिभाषित किया गया है, कई नामों से भी बताया गया और कई प्रकार से अलग-अलग तरीके से इसकी चिकित्सा भी की जाती है। जैसे रंगों से चिकित्सा करने को कहा जाता है chromotherapy. क्रोमो का अर्थ होता है रंग, कलर्स। रंगों के माध्यम से चिकित्सा करने को कहते हैं chromotherapy, जिसके अंदर जीवन के ऊपर रंगों के प्रभाव की चर्चा की जाती है। जिस प्रकार से बहुत सारे रंग हम देखते हैं और अलग-अलग रंगों को देखने से हमारे मन में अलग-अलग प्रकार के विचार उत्पन्न होते हैं। कई रंगों को देखने से एकदम पॉजिटिविटी हम फील करते हैं और कई रंगों को देखने से एकदम नेगेटिविटी हम फील करने लग जाते हैं या हमारे विचारों में तुरंत ही तब्दीली आने लग जाती है। फिर फल और सब्जियां जो हैं अलग-अलग रंगों की, रंगों के आधार पर फल और सब्जियों के गुणों की चर्चा की गई है। फिर जिस रंग के हम कपड़े पहनते हैं, या जिस निवास स्थान पे हम रहते हैं, वहाँ पे किन-किन चीज़ों का, हमारे कमरे की दीवारों का रंग क्या है, तो जितने भी चीज़ें हमारे जीवन के साथ जुड़ी हुई हैं उन चीज़ों के आधार पर उनके रंगों के अनुसार हमारे शरीर के ऊपर क्या प्रभाव पड़ता है और रंगों से किस प्रकार से चिकित्सा की जाती है, उसकी चर्चा chromotherapy में की गई है। फिर इसके बाद सूर्य स्नान की चर्चा की गई है, जिसमें सूर्य स्नान के भी कई सारे अलग-अलग प्रकार और तरीके बताए गए हैं। इन सभी विषयों पे हम आने वाली वीडियोस में एक एक करके बहुत विस्तार से चर्चा करने वाले हैं। उससे पहले एक बात को समझ लें कि सूर्य ही प्रधान है सभी पंच तत्वों में। वायु, आकाश, पृथ्वी, जल, अग्नि, यह जो पांच तत्व हैं इन सब में सूर्य ही प्रधान है, क्योंकि सूर्य ने ही प्राणियों में प्राण, जीवों में जीव, नेत्रों में ज्योति, मिट्टी में गंध, बीज में अंकुरण की क्षमता प्रदान की है। सूर्य या अग्नि के अभाव से शरीर तत्काल ही मृत्यु को प्राप्त हो जाता है या हो सकता है। सूर्य ही इस जगत का दाता है, क्योंकि सृष्टि के सभी पदार्थ सूर्य की किरणों के संयोग से ही पैदा होते हैं। कई चिकित्सकों ने यह कई चिकित्सकों ने यह बात सिद्ध की है कि जीवन जीने के लिए जल बहुत ज़रूरी है और जल से भी ज़्यादा ज़रूरी जो है वह है वायु, क्योंकि जल तो हम कुछ कुछ घंटे के बाद पीते हैं, परंतु वायु हमें हर समय चाहिए होती है जो सांसें हम ले रहे हैं। तो जीवन जीने के लिए जल ज़रूरी है, जल से ज़्यादा ज़रूरी वायु है, परंतु इन दोनों से ज़्यादा आवश्यक या ज़रूरी जो है वह है अग्नि या प्रकाश। प्रकाश या सूर्य या अग्नि तत्व के न होने से चहुं ओर चारों ओर अंधकार ही अंधकार फैल जाए और सारी सृष्टि शांत और शून्य को प्राप्त हो जाए। अगली वीडियो से हम चर्चा करेंगे कि रंगों का जीवन के ऊपर क्या प्रभाव पड़ता है, रंगों की कमी के कारण शरीर में कौन-कौन से रोग उत्पन्न हो जाते हैं और रंगों के संदर्भ में अन्य चर्चाएं हम करेंगे। सूर्य से प्राप्त होने वाली किरणों से शरीर को क्या लाभ होते हैं, किस समय सूर्य की किरणों का सेवन करना चाहिए, किस प्रकार से सूर्य के अंदर से किरणें हम तक पहुंच पाती हैं और उसका किस प्रकार से हम लाभ उठा सकते हैं, इन सभी चीज़ों की अगली वीडियो से हम चर्चा आरंभ कर देंगे। chromotherapy या रंगों से चिकित्सा करना एक बहुत ही बड़ी चिकित्सा पद्धति या चिकित्सा शैली है, जिसके ऊपर चर्चा करने के लिए बहुत सारा समय चाहिए होता है। इस सीरीज़ में, यह जो naturopathy की सीरीज़ हम चर्चा कर रहे हैं, इस सीरीज़ में chromotherapy की विस्तार से चर्चा करना तो संभव नहीं है क्योंकि इसमें बहुत अधिक समय चाहिए। इस वीडियो इस सीरीज़ में केवल हम chromotherapy के ऊपर संकेत रूप में ही चर्चा करेंगे या एक बाहर से रूपरेखा बनाएंगे। आने वाले समय में फिर कभी chromotherapy के ऊपर अलग-अलग वीडियोस बनाकर पूरी सीरीज़ तैयार करके विस्तार से चर्चा की जाएगी। तो अगली वीडियो में chromotherapy के ऊपर कुछ चर्चा की जाएगी, फिर उसके बाद सूर्य स्नान के ऊपर चर्चा की जाएगी कि सूर्य से किस प्रकार से हम स्वास्थ्य प्राप्त कर सकते हैं।